तोब से मुझे दस बार कहा चुकिए कि यह हिरोइन बनके गूम रही है तो मैं इसको एक पारीफ सुने तो डरेक्ली बोल दो ना मतलम ऐसे इंडलेकली किसी को चिपकाने के क्या जरूरत है तो इसके लिए हैडलाइन होनी अब इसको घ्यारी फूल हीरोईन बनके घुरिया लड़ी खुबसुरत तो यह आई जो दो आप चुलबुली सी बालिकाओं को देख रहे हैं यह कल को एक बनेंगी जिले की कप्ता डियम और एक बनेंगी कस्टम कमिशनर घीस्टी कमिशनर या पता नहीं क्या-क्या पद होते इनका परिशे जो ज्यादा मुस्कुरा रही है जिन पर ताने कसे जा रहे हैं यह दिव्या है इनकी UPSC में रहाएं कितनी 89 105 UPSC में 105 और यह मुदिता है मुदिता की रहाए 381 तो मैं जो है दो UPSC क्वालिफाई कर चुकी बच्चीयों के साथ बैठा हूँ और इनकी जो हस पढ़ा यह यह बताओ कि आज क्या क्या हुआ आज यह हुआ मतलब मुझे पता था कि रिजल्ट आने से पहले बहुत धगदक होगी तो मैं सो ही सुबह हूँ ताकि रिजल्ट आने से पहले maximum नीन ली जाए तो बस उठने के बाद कुछ नहीं ज्यादा मुका मिला नहीं था दगदग होने का तुरंट रिजल्ट आ गया था बस उसके बाद केक मिठाई ठूसे और बुछ ने किया मोधिता के कमरे में बहुत सारी मिठाई गया और केक भरे पड़े हुए हैं इन्होंने हमें भी ओफर किया है लेकिन हमने का पहले इंटरव्यू कर लिया जाए जब हम बेरा पाटेगा मतलब होता इस लाइट का मतलब अब पता चलेगा अब पता चलेगा हर्याना कि यहार और लेजितान से और इब बेरा पाटेगा बड़ा हर्याना में चलन है कि यह मुझे भी बहुन तो बातने और में वे कि कि मुझे तो थोड़ी से टेंशन थी कि पता नहीं क्योंकि इस बार प्रेशर भी था कि I'm already an IPS officer तो मुझे था कि अगर इस बार नहीं होगा तो लोग यह क्या देंगे कि क्या पता है से फस्टेंट में तो थोड़ा प्रेशर हो जाता है तो मैंने तो अज सुबह से कुछ नहीं खाया अब मैंने केक वेक जो मिठाई विठाई सर ने किलाई को जरा केक में खिला दीजिए वह उपने बस वहीं खाये सुबह से केक मिठाई बस दिव्या की कहानी इसलिए दिल्चस्प है कि दिव्या 22 साल की उमर में IPS बन जाती है और 23 साल की उमर में IPS कॉलिफाई कर लेती है और अब जो है आप एकदम से सोचल मीडिया पे सब जगह दिव्या दिव्या और पुरा हर्याना जो है वह मेरे नाम से चीज़े भी चलती है वह बहुत सीखती हूं इससे मैं चोड़ लड़गी है और बादि दरो के फोन आएं ओस और वह मeros Éश़् आप सारे रिष्टेदार निरुत के शाष्टार भी इवहां भी nouveau गएं हम वह फिसली बार भी बढ़ गए थे इस हगए हैं यह बढ गें तक वही सबका बड़ों को बोलो तैंक यू आशिरवाद रखनावस यहीं तो पहले से जानता था कि यह लड़की कुछ करें लाइन सबकी यह होती है यह हमें तो बता था बच्पन से अरे तुम तो टॉपर रही हो अरे हमें तो बता ही था तो होता ही है अब थोड़ा सा उस क्या रूटीन रहता था थोड़ा थोड़ा आप बच्छों को बताएं जाकी जो आगे त्यारी करने वाले उनको पता सब्सक्राइब clamps तो डिपेंट्स आपका शेडूल किया है मैं हमेश्या से रात को पढ़ने वाली रही हो तो मुझे वह ज्यादा सूटेबल लगता है तो मैंने वो किया मैं तो दिन में पढ़ने वाली लड़ी कि फिर भी मेरे डार्क सरकल हो गया है इसके तो हो भी नहीं है मैं तो दिन में पढ़ते सुबह जल्दी उठना रात को जल्दी सुना तो मैं दिन में पढ़ती थी जैसे सुबह लाइब्रेरी आठ के करीब चली जाती थी जब मैं में मेंस की तैयारी कर रही थी और उसके बाद मैं दिन में पढ़ती थी रात को मेक्सिमम ग्यारा बजे बस उसके बाद नहीं ग्यारा बजी दिख भड़ी है यह आपको दो उदाहरा हों है उत्तम वाले कि चाहे आप दिन में पढ़ें चाहे आप रात में पढ़ें मल लगा के पढ़ें यह बिल्कुल खाना नहीं खाती योगा करती है हम फुल खाते हैं चीजें सब अब उल्टा सोते इंड्नि होते हैं चल्डा थे फिर विए मोटी नहीं है बहुत खाते हैं योगा करना पड़ता है पर यह यूगा का था हैं मलता थोड़ी देर 15-20 मिनिंद बस उबहुत किया है यह एक आप दिमाग मेरे कि हाज योगा कर लिया मायन फ्रेश नहीं कर दो तो नहीं किया और आपका मुदिता कुछ नहीं नहीं हुए नहीं है इसे गलत ओर्टिवेशन नहीं लेते हैं हम पढ़ाई में कैसा कॉर्डिनेशन आप लोगों का रहा हम अभी मिले हैं मतलब कि हम इसके दौरान हमने बात करना शुरू की थी बस उसे पके दोस्तों के इतने कम टाइं में पता था हां हो गए अब तो यह जब होस्तल में आप र इंट्रव्यों दिया था और दौनों का हो गया है अ हॉस्तल ने दो लोग इंट्रव्यों पोचे वह उन्डेशन रिज़ट आगया है तो आपके क्या सब्च्ट और मेरा हिंदी लिट्रेशर नहीं ही अच्छा आपकी बार मैंने सुना ऑच्छा रिज़ट रहा है हिंदी और उसके बाद ग्रेजुएशन मैंने अपनी प्रपरेशन शुरू कर दे थी तो बस मैंने ग्रेजुएशन ही किया अभी मैंने फोम डाला है अब के सिरुफ तो यह तो जाएगी लेकिन फिर भी मतलब की पढ़ने का तो कि अभी मिल्य तो ठीकि है हां इसलिए फोस ग्रेजेशन ग्राहाँ मुझेभी अपने नाम क्या कि डॉक्त्र लगवाना है जो इसलिए लगवाशन रही है मेरे से नाम किया कि तो डॉक्टर लगी जाएगा मुझे बस वो चाहिए डॉक्टर दिव्या तो लिखाई जाना चाहिए वह बहुत ज्यादा भई बहुत ज्यादा पता नहीं है पर हां डॉक्टर उसका रूल तो उनका बेसिक है ना सब्सक्राइब किया तो तेरा साल के आप सकी सिर्फ पढ़ाई है जैसे लोग कहते हैं तीन सो रुपए फीस ले ली जाते ही वह तेरा साल से पूरे बाल उड़ा चुका है ना तब हो तीन सो रुपीस ले रहा आपसे तो वाट टॉप्टर यूपीस कर लिया आप राजस्था के कहां से रहने वाले हैं तो मेरी स्कूलिंग जो है एट क्लास तक वहीं के आदर्श विद्यामंदर स्कूल में रही है इसलिए मेरी स्कूल का भी बहुत कॉंट्रिबूशन है मेरी हिंदी बैटर होने में और फिर वहां की गवर्मेंट स्कूल से मैंने 9th, 10th, 11th, 12th किया और 10th मेरी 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 भी स्कूलर्शिप में तो मेको जापान गवर्मेंट का एक स्कॉलर्शिप बे मिला था तो उसके बाद बस फिर चीजे फिर दीरे दीरे वहां जब हम जापान गए तो मुझे रेलाइज हुआ कि क्या डिफ्रेंस हैं दो कंट्रीज में तो बैक ऑफ द जॉब की फिर जब चीजे थोड़ी सैटल डाउन हुई तो फिर इस बार वार उसमें फील्ड में थी हां मैं पीपी किट वाला प्रॉपर जो होता है तो बन गई थी तो इनका कॉंप्टिशन क्यों बढ़ाने आ गई क्या वजह थी है हां बात बढ़ाएंगी साल बच्चो कॉंपिटिशन बढ़ाएंगे आपको तो नहीं पढ़ाएंगे और योगा भी नहीं करूंगी तब बी और खाऊंगी अनली बताती निये लेकिन ये हां मैं पूछती भी हूं कर मुझे इतने डार्ग सर के लोग हैं देख लो इसके तो बिल्कुल नहीं है इसके तो अलागी चिंता हो रगी है आज फैर से ऊपड़े से हो रहा है को मिन इनको अचाए आप दूनो कितना अगना पढ़ना चिये पूरी नीन होने के बाद जितना बचे बस तक आप दोनों यी बहुत यह भी बहुत सोती थी मैं भी बहुत सोती नहीं नहीं प्रॉपर मैं तो नो घंटे तो लेती थी नो घंटे तो सोना ही है मैंलब चाहिए उसको कैसे भी पूरा करते हैं तो हमें लगता आज नीन नियो डंग से हां मैंन के टाइम भी उस तेम पर थोड़ा सा कम हो जाता है वो इतना प्रेशर होता है लेकिन फिर भी और नीन लेना मुझे ठीक भी है मतलब जब तक आप अ बिल्कुल होता है क्योंकि ऐसा रिसर्च कहते है कि यूमन ब्रेन की जो कॉंसेंट्रेशन होती हो 50 मिनट स्टेट एक बार में रह सकती है उसको ब्रेक की जरुद होती है तो मैंने तो किया यह और चोविस गंटे होते हैं नो गंटे सो जाएं तो उसके बाद भी पढ़ने क पहली बार त्यारी कर रही थी तो कोई नहीं था मेरे इस पार तो फिर विम्याई मैं यहाएं वहां गही थी मतलब मुझे में ऊटेश्प सब्सक्राइब करना हमारी बुक्स प्राइम होती हैं और मेंटर भी होते हैं आपके लिए कि आप इन्डिवीजब जाके अगर आपकी कुछ मैंको पूचक तो यहाइं कि यहां पर थोड़ा सा इंप्रूव करिए या यह वाला पॉर्शन आपका तो वो मेंटर सापकी कोपी देख के बता रहेते हैं कि मेंटर्शिप प्रोग्राम का सबसे बड़ा फाइदा है कि कस्टमाइजेशन और प्रिपरेशन क्योंकि और मेंटर नोज बाउटर स्ट्रें नहीं इस प्री आफ कोस्ट या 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 इस प्री ओफ कोस्ट अभी थोड़ी देर पहले गये हुए थे इसी मुखरजी नगर के आपको वीडियो भी लिंक में मिल जाएगा तो वहां दो लड़के प्रिंस और गगन मिले वह भी आई-इस के लिए क्या है उनके कमरे में हम थ तरीके से रहती है ऐसी बात यहां करके थोड़ा-थोड़ा मुझे लगता है उससे भी अच्छी चीज कि वह उनका संगर्श दूसरा है कि वह किराया पे कमरे लेके रहते और यह इनको मेंटर्शिप प्रोग्राम मिला हुआ हुआ है तो इसके थू इनको अच्छा हॉस्ट से यहां मैं दूसरा प्रोग्राम जो है वह सेलव स्टडी का क्या रोल होता है कि आपको अपनी चीजे पता होती हैं कि आपको कौन सा पोर्शन मुतलब अच्छे से आता है या आपकी स्टेन्थ कहा है है वीकनेस कहा है तो मुझे लगता है या आपकी स्ट्रिंथ कहा है तो मुझे लगता है हाँ भई खुद के सामuds फोomina ने में कि आपको पता है किः साथ kilka प्यों फिस एक फिस जर्ड़ने आपको आपकी मेहनत का तो पढ़ाई के अलाबा जैसे सोशल मीडिया हुआ या फिर मुवीज देखना हुआ ये सब इस पढ़ाई में हुपाता है प्रॉपर तरीके से मैं तो प्रॉपर एक्ट्रोवर्ट इंसान हूं सोशल मीडिया वाली एक्जाम से एक दिन पहले भी मीम पोस्ट करती हूं में को कोई लोड नी है बढ़िया एक दो मैं सारे सोशल मीडिया हैंडल स्प्राइब रहती हूं और बस डिपेंड्स कि आप क्या इन्हों ने मुझे दस दिन पहले एक एडवाइस दे थी कि अपने इंस्ट्राग्राम हैंडल पे कुछ अफ्लोड कर दो क्योंकि वह खाली है तो वह रियल लगेगा कम से कम तो पिछले दस दिन हमने दो चलते हैं सब जगे फेक चलता है अभी तो इंस्टा पे है मैं वैसे वोट्सप यूज करती थी पहले बीटर फेस्बुक यह सब नहीं अभी तो आपके तो सारे हैंडल भी बने हुगा आपके नाम के अब क्या ही कर सब्सक्राइब कर रहे हैं कैसा कुछ नहीं है इनके इनका रियल इंस्टाग्राम अकाउंट है वह आप अपनी हैडलाइन में चलाइगा ताकि मां इनके फॉल्वर्स बढ़े और बागी पेजेस डिस्करेज हो ठीक है इनकी डिमांड है बहुत जादा आप उसके लिए हम अलग से बात कर लें है कि उसका उसको कैसे आके बढ़ाना है अब तो दिव्या कल को जो है जबाइस हो जाएंगी किसी जीले मे तैनाती हो जाए तो इनके फॉलोर अपने बढ़ने लग जाएंगा पोलोर का कोई लोड नहीं है कि दिव्या चीजे ना चले है तो अब ही आने लगी है तो एडिट करके किसी किसी के इडिट करके मेरा पेस्टिप कर मेरको तो पर दिमें पीडिया जीव बना दिया सर हो तो थी के किसी को महन לפ य arrow की अव मेरे नाम से चलारहें ॉटी लोग देखतें सर्च करते हैं तो अब मेरे को सच करते तो मेरे नाम जा पिसी ओर लड़की का तो मुझे वो थोड़ा सा लगता है मर्दूंढ है थोड़ा साने होना चाहिए लेकिन क्या कर सकते हैं बिलकु सही लगता है आपको यह नेगिटिव एफेक्स हैं और जो लोग भी यह काम करें डांस एडिट ना करें मैं मेरे को तो दांस हाता भी नहीं है हमने तो आप भी डांस नहीं किया पार्टी में भी आप लोगों की खाने पीने की हुई एक जो बहुत जरूरी बात दिव्या ने कहीं है कि यह जो सोशल मीडिया पे आजकल फेक चीजों का चलन है कि कोई अगर किसी का नाम हो गया दिव्या आज जहां भी है अपनी पूरी मह सर्फ दमदारी से हैं बहुत सामानने बैग्राउंड से आती हैं और उसके बाद यह मकाम हासिल करने के बाद यह आपको कत्या जाधत नहीं देती कि आप इनकी फोटोज को मौफ करें आप इनकी फोटोज को एडिट करें या फिर वीडियो अपने लाइक से शेर बढ़ाने के लिए करें दिव्या की अपनी पर्सनल आइडेंटिटी है और अगर आप कुछ भी शेयर करते हैं कुछ भी डालते हैं तो अगर आप लिखना पढ़ना ही तो दिव्या की ओरिजिनल फोटो के साथ लिखिए दिव्या को सुब्कामना है दीजे लेकिन इस तरीके की चीजें मुझे मेंटली भी कभी-कभी बहुत फील होता है कि आप कुछ भी चला रहे हैं कोई भी डांस चला मुलब थोड़ा वलगर भी जो होता है कि क्योंकि भई आम एन ओफिसर तो वो डिगनिटी मुझे खुद को मैंटेन कर लेकिन जो फेक चीजे चल रहे हैं तो मुझे ऐसा कर रहे हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरे को मेरी पढ़ाई के लिए मेरे सेलेक्शन के लिए इन सब चीजों के लिए जादा जाना जाए उसके लिए सर्च किया जाए और मैं तो यूटूब का कोई मेरा चैनल है लेकिन मेरे नाम से इतना फेक सब कुछ वो ठीक है कि ही त서 हमेरे निजी राय बी आलगी है कि एससा नहीं होना चाहिए इस से किसी भी बच्चे के मानसी कसर पड़ता है और उसके अगर इतना डिकेशन ना हो तो कई बार उसके रिजल्ट में उसका फर्क नजर आ जाता है तो दिव्या अभी जैसे अब आपका सेलेक्शन हो गया घर वाले खूश होंगे, मम्मी से बात हो रही होगी, और भी लोग तारीफ कर रहे होंगे, कभी यह सोचा था कि इतने कम एज में यह सक्सेज मिल जाएगी? नहीं, ऐसा तो नहीं सोचा था, लेकिन मेरा थोड़ा शुरुआत से क्लियर था कि मुझे UPSC करना है, और मुझे लगा थोड़ा भगवान का साथ रहा, मतलब की पहले अटेंप्ट में भी, मतलब आई-गोटा-IPS, और इस बार भी, पर मैंने महनत की, मतलब मेरी महनत में, व और वैसे घर में आपके कौन-कोन है, जो आपके इकदम सपोर्ट करते हैं, ममी है, मेरी सिस्टर है, छोटी और मेरा भाई है, चोटा, मैं बड़ी हूं हम, हाँ, बच्चों में, बस, यह देखिए, मतलब आप इनके आखों में चमक देख सकते हैं, इनने कुछ हासिल कर लि मुझे ऐसा सुनना ही नहीं कि मैं अर्याना से नहीं लगती हूं, मुझे सुनना है कि मैं अर्याना से लगती हूं, मुझे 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 अर्याना से में जब आपने बोला तो लगा एक मज़ेदार चीज है कि जैसे हर्याना पहले थोड़ा सा रूडिवादी स्टेट माना गया और और भी कई सारे स्टेट है लेकिन उससे आप देखो कि लड़कियां कितना बहतर कर रहे हैं चाहे ओलंपिक में हो चाहे अथलीट हो चाहे और को अधरिए बिभी तो पुरा पोड़ा पुरा इन्डिया रहे है उसा है आपकी दोस्त को थोड़ा सा दिक्रत है कि रहे कुझ है मुझे आपकी फैमिली में मेरे गड़ा इंस्पायर अजय है और मेरे सकूल है मेरी मर्दर हाउस वाइफ हैं बोथ माइपरेंट्स अब से पढ़ाई वाला ही तो हम पूरी रात जगने वाले लोगे कि बच्चा पढ़ रहा है तो हम पूरी रात जगेंगे पहले मम्मी फिर पापा रात को बनाना खिलाना वाला टाइप तो हमारे गर का माहल शुरू से प्रप्रशन कर रहे तो इसको कंटीनू नहीं कर पाया तो ही है इस बीन मूर है बेटी ने कर दिया और इक सिक्षक के लिए इससे ज्यादा खुशी के अन्बूती किया हो सकती कि उसकी बेटी जो है और उसके बच्चे इतना अच्छा कर रहे हैं सिक्षा में खेर आब आप ग्राउंड पे काम करने का मौका मिलेगा बहुत अभी यह पूछना ना कि आप भविश्य में क्या करना चाहते हो यह बड़ा क्लीशे सा सवाल हो जाएगा लेकिन बेसिक्स है कि आप थौट क्या रखते हो मतलब समाज के लिए किस तरह की सोच रखते हो कि इसको किस तरी के मेरे माहिलाओं के लिए काम करना चाहती है क्योंकि मैं अपनी मदर के बहुत खोभ donating किमया मेरे मज can उनकी में अपनी मेरे सारा फयोकस में चाहतीं कि मैं रखोू Oke और चुकि मैं हरियाना से हूं हमारे वहाँ पे थोड़ा सा है मतलब अब तो खर काफी चेंज हो रहा है लेकिन थोड़ा सा लड़कियों को लेके रहता है कि थोड़ा पढ़ा हो ऐसे तो मैं चाहती हूं कि मतलब मैं उनके एजुकेशन पे हेल्थ पे वहीं काम करूं मतलब ए कोशिश करूंगे कि वहां की महिलाओं की चीजों को समझ के और उस हिसाब से काम करें कि कमाल की बात कई दिव्याने मुधिता आपके क्या थौट प्रोसेस है क्योंकि मेरा बैग्राउंड ही है मैंने पढ़ाई है तो अब इस नॉलेज को यूटिलाइज और पाइपलाइन कर इस नहीं हो पा रहे हैं तो एक अप्रोच का डिफ्रेंस लेके वाई पे ज्यादा फोकस करके और चीजों को फिर में आगे लिए जाना चाहूंगे तो मेरा कोब सेक्टर ही है और बच्चे मुझे बहुत पसंद है नहीं तो मैं पीडिया में पीजी करती जाब मेरा दिख रही है तो मुझे खालो अगर तुम्हें भूख लग रही है तो अपने लिए लाई है यह जा गया है यह गिफ्ट और आप इसमें से खा सकती है विलकुल का अब आज वैसे बोजा दमीठा खाली है आप सुबह योगा कर ले अप सुबह योगा नहीं हो आप सुबह अब आप पहले नहीं मुझे तो शुरुआत से मतलब आई एसी बना तो मैंने आइस के लिए सोचा था कि मुझे ऐसा लगता है कि क्रिमिनल्स को हैंडल करने से जादा मुझे डवलपमेंटल वर्क करने में ज्यादा इंट्रेस्ट है मैं जाती हूं कि मैं पोलिसी बनाओं म लोगों की लाइफ में कुछ इंप्रोव्मेंट हो सके तो मुझे लगता है मेरी परस्नेलिटी आई एस के लिए ज्यादा अनुकूल है तो इसलिए हां मतलब मेरा एडिया यह कि बेसिकली हम लोग ना हेल्थ की वो डेफिनेशन पढ़ते थे कि हैल्थ क्या होता है तो होती है एंदी की कि फिजिकल, मेंटल और सुशल वेल बींग की बात होती है वह है तो जैसे मेडिकल फील्ड इसमें सिर्फ थोड़ा अनुक्त की बात हम नहीं करते हैं तो मैं एल्थ के उस आसपक्त करना चाहूंगी और हैल्थ क्योंकि मेरा बैग्रांड है तो जैसे राज़स थोगी अपने आपने को विकास सरने कहा भी कि नौकरी तो अप्सकी तो नोकरीा को धूसारी आप इंपनी जियान है तो फिर खुद बन जाते हो तो फिर थोड़ा कहना बटार अरो थे आपनी कैपसिटी का पुली को यह क convention कर कर पाहे वो न्करी ज्यादा वेटर है और यह जये की आप कुसे और को एम कर रहे हैं तो मेरा declái और हमसर के फोलोवर है तो थोड़ा सा मतलब वो बस ऐसे सब कौन सी समाइंड में रहता है और बहुत दिल्चस्प है दोनों से बातशीत की हमने और कितने सहाइस तरीके से बात की कैसे इन्हों ने तयारी की उस पर भी बात हुई और इनका जो थोट प्रोसेस है उस पर बात ह और बहुत बेवाकी से दिव्या आपने भी और मुदिता आपने भी बात रखी लेंटॉप के जो भी दर्शक यह वीडियो देख रहे हैं वह मुझे उमीद है कि वह आप दोनों की बहुत सराहना करेंगे क्योंकि इतना बोल्ड हो करके खुल के बात करना अपनी चीजों को रखना बहतर तरीके से यह बहुत ही आसान चीज नहीं होती है कई बार आप खुता है कि आप बोलते अच्छा हो लेकिन कैमरा ओन होता है तो लोग नहीं बोल पाते हैं तो आप दोरों ने एकदम बढ़िया शुरुआती बढ़िया और दोनों वाचाल तरीके से लड़ते ह आप लोग ऐसे हस्ते मुस्कुराते रहें समाज के लिए देश के लिए अपने प्रदेश के लिए कुछ न कुछ अच्छा करते रहें यह आपको शुपकामना है और आपके जित्ते साथ ही है इस होस्टल के उनके भी कमरे में इसी तरीके के मिठाई अगले बरस आए इसकी करते हैं आपको यह पूरी बात्चीत कैसी लगी कमेंट कर जरूर बताइए मेरे नाम अपनो पांडे के पीछे मेरे बहुत ही दमदार दोस्त पंकज हैं यह भी हर्याना से ही है इन दोनों का ही युगदान है पढ़ाई का है यह बहुत मेहनती हैं अपने अपने बैग्राउंड में इन्होंने जहां इन्होंने अपनी पढ़ाई की थी वहां खूब अच्छा परफॉर्म किया है फिर एक मेंटर के तौर पर और एक संस्थाद्रिश्टी शंस्थान में काम करने के तौर पर मैं खुद भी अपने आपको शौबा के शाली समझता हूं ऐसे स्टूडेंट के साथ टाइम स्पेंड करना इनके साथ काम करना डिजर्व करती हैं दोनों और मैं यह भी दावा कर सकता हूं कि आज के दस बीस साल बाद जब आप देखेंगे तो इस तर के रहे दीललन टॉप शुक्रिया